हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने साड़ी की लंबी लंबी पट्टियाँ ली हैं। इन सब पट्टियों की चौड़ाई ली है मैंने पाँच इंच और लंबाई हमें उतनी ही लेनी है जितनी हमारी साड़ी है। तो मैंने यहाँ पे पाँच पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हम इन पाँचों को एक साथ रखेंगे, एक के ऊपर इस तरीके से रख कर, और यहाँ पर हम एक नोट लगा देंगे या फिर हम यहाँ से इसको सील भी सकते हैं, बट हम हाथ से इसको सील लेते हैं सुई की सहायता से, ताकि ये इधर उधर निकले ना, एक साथ ये जॉइंट हो जाएगी। हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने Home Art चैनल पे। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर लें, ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले फ्रेंड्स आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पे हम एक सिरे से सेफ्टी पिन से अटैच कर देंगे और इस तरीके से हम देखो पांच पट्टियों को लेते हुए हम एक डोरी की गुंथाई करेंगे। कैसे फ्रेंड्स हमें डोरी की गुंथाई करनी है, देखो इसको कैसे हम रखेंगे, ध्यान से देखो कैसे हमें इसको गूंथना है। एक पट्टी को लेंगे हम, देखो इसके ऊपर ये रखेंगे, देखो ये इसके ऊपर कर ली, ये इसके नीचे कर ली, ये इसके ऊपर। जैसे हम दरी बनाते हैं सेम उसी तरीके से, वो काफ़ी ज़्यादा धागे होते हैं और ये हमने पांच धागे लिए हैं। तो ये देखो इसको छोड़ा, इसके ऊपर कर लिया, इसके नीचे से लिया और ये इसके ऊपर से लिया, ये इसके नीचे से लिया। इस तरीके से हम इसको गूंथेंगे। देखो एक पट्टी हम उठाएंगे, एक के ऊपर कर लेंगे, एक साइड से हमें गूंथना है, एक के नीचे से लेंगे, एक के ऊपर से लेनी है, एक से एक के नीचे से लेनी है। एक साइड से ही हम इसको गूंथेंगे, ना कि हमें दूसरी साइड से पट्टी को उठाना है। दूसरी साइड से हमें एक भी पट्टी को नहीं उठाना है। इस तरीके से फ्रेंड्स हम इसको गूंथते जाएंगे। देखो इसके नीचे से लेंगे ये, फिर से देखो पिंक वाली इसके ऊपर से ऐसे लेंगे, इसके नीचे से और इसके ऊपर से इसके, देखो इसके नीचे से, ऐसे हम हर एक पट्टी को उठाते उठाते डोरी को गूंथेंगे। जो हम पट्टी देखो अब हम येलो वाली से गूंथ रहे हैं, देखो इसको इसके ऊपर रखा, फिर इसके ऊपर रखा, फिर इसके नीचे से ऐसे एक के ऊपर के एक के नीचे से, ये येलो यहाँ आ गई। अब इस साइड हमारी रेड आ जाएगी, रेड से गूंथेंगे तो इस साइड से हमारी ये जो रेड वाली पट्टी है वो भी आ जाएगी। तो फ्रेंड्स आपके पास में भी पुरानी साड़ी या पुरानी चुन्नी पड़ी है तो आप उसको रीयूज़ करके इस तरीके से बिल्कुल ही आसान तरीके से सुंदर सा डोरमैट बना सकते हैं बिना सिलाई, बिना मशीन से। और बिल्कुल ही कम समय में हम एक सुंदर और सॉफ्ट गुदगुदा पायदान बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आप इस डोरमैट को एक बार ज़रूर बना के देखिएगा कि आपके देखो चुन्नी है वो साड़ी चुन्नी वो भी आपके काम में आ जाएगी और आपके लिए बहुत ही सुंदर सा एक डोरमैट बनकर भी तैयार हो जाएगा। तो ऐसे ही फ्रेंड्स हम देखो एक साइड से पट्टी को एक के ऊपर से लेंगे, फिर हम एक पट्टी के नीचे से लेंगे, फिर एक के ऊपर से लेंगे। ऐसे हमें एक को छोड़ के एक के ऊपर से ऐसे निकालते हुए हमें एक लंबी सी डोरी तैयार करनी है। और फ्रेंड्स हमें एक ही साइड से एक पट्टी को उठाते जाना है। तो इस तरीके से देखो मैंने काफ़ी गूंथ ली है इसको। एक बार फिर से देखो ये पट्टी उठाई मैंने, देखो ये उठाई इसके ऊपर से, एक के नीचे से, एक के ऊपर से और इसके नीचे से। ऐसे हम एक एक पट्टी को ये इधर रख लेंगे। अब येलो लेंगे, इसके ऊपर से हम लेंगे, फिर एक के नीचे से, फिर एक के ऊपर से, फिर नीचे से। अब यहाँ पे येलो इधर आ गई, अब पिंक से, ऐसे हम इसको गूंथते जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसे ज़रूर बना के देखिएगा। सेम जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है इसी तरीके से आपको एक लंबी सी डोरी तैयार कर कर और एक सुंदर सा पायदान तैयार करना है। तो ये देखो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने डोरी को गूंथते गूंथते काफ़ी गूंथ लिया है। देखो जितना बड़ा मेरे को पायदान बनाना है तो उसके हिसाब से हम इसको पूरी को गूंथ लेंगे। और जो अब एक्स्ट्रा बचेगी, जो लास्ट में एक्स्ट्रा छोटी मोटी कतरन बच रही है, पट्टी बच रही है हमारी, तो उसको हम अलग कट कर देंगे और इनको सील कर तैयार कर देंगे। तो ये देखो सबको मैंने काट कर अलग कर दिया है जो फालतू बची थी, और ये एक लंबी सी डोरी गूंथ ली है। अब हम देखो इसको उल्टा कर कर इसकी सिलाई करेंगे। सर्कल के अंदर हम इसकी सुई से सीलेंगे। जे देखो इस तरीके से हम इसको रखेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा मोड़ते हुए हमें, और सुई की सहायता से हमें इसको सीलना है। जिस साइड से फ्रेंड्स हम सिलाई कर रहे हैं वो साइड हमारी उल्टी होगी, और जो साइड हम सीधा देखो ये साइड हमारी उल्टी है, जिस साइड से हम इसको थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाते हुए सील रहे हैं ये साइड हमारी उल्टी साइड है, और जो नीचे की साइड पड़ी है वो हमारी सीधी साइड होगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम इसको राउंड शेप में लेते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाते हुए हमें इसकी पूरे की सिलाई करनी है। तो फ्रेंड्स आपको जितना ही बड़ा पायदान बनाना है तो उसके हिसाब से आपको पहले एक लंबी सी डोरी गूंथनी है, जैसे मैंने इसको गूंथ कर तैयार किया है। इसी तरीके से आपको जितना बड़ा पायदान बनाना है उसके हिसाब से आप एक लंबी सी डोरी तैयार करेंगे। डोरी तैयार करने के बाद में ये इसकी सीधी साइड है देखो, फिर हम इसको सीलेंगे। अगर आपको काफ़ी लंबे टाइम तक रखना है तो आप इसको जो ताने वाला धागा होता है पक्का, उससे भी आप सिलाई कर सकते हो। अगर आपको लंबे टाइम तक नहीं रखना है तो आप मजबूत इसकी सिलाई ना करो। बट फ्रेंड्स, ये काफ़ी लंबे टाइम तक चलने वाला डोरमेट बनकर तैयार होता है। इसको हम आसानी से वॉश कर सकते हैं। अगर हम इसको वॉशिंग मशीन में धोना चाहते हैं तो वो भी हम इसको धो सकते हैं। अगर हम इसको हाथ से वॉश करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। इसका कोई भी कुछ ख़राब नहीं होगा। बट थोड़ा सा कलर का ध्यान रखें कि कलर फेड होने वाला ना हो, एक दूसरे पे कलर चढ़ गया तो डोरमेट ख़राब हो जाएगा। तो इसके साथ ही मैंने देखो डोरमेट पूरा बना लिया है। कितना ही खूबसूरत लग रहा है, जितना मेरे को ज़रूरत था उसके अनुसार मैंने इसको पूरे को सिलकर तैयार कर लिया है। Bye friends, thank you for watching.